हाय एवरीवन, तो आज हमारे साथ एक और पेरेंट हैं, डॉक्टर राजविंदर मैम हैं। रिसेंटली इन्होंने अपने ट्विंस बच्चों के DMIT टेस्ट कराए थे। आज अभी काउंसलिंग सेशन फिनिश हुआ है, तो चलिए जानते हैं इनसे कि क्या एक्सपीरियंस रहा इनका, इनको क्या फाइंडिंग्स मिली इस काउंसलिंग सेशन में। या बताइए मैम।
अ, मुझे इनके बारे में पता चला था सोशल मीडिया से, तो उसके बाद मैंने इनको कांटेक्ट किया कि मुझे अपने दोनों बच्चों के रिगार्डिंग, बिकॉज़ ये टेंथ में हैं, तो मुझे इनके करियर ऑप्शंस के बारे में डिसाइड करना था।
ओके। ओके। ओके।
तो आई वाज इन डायलेमा कि क्या किया जाए, क्या नहीं किया जाए, बिकॉज़ इंटरेस्ट कुछ और थे, हम कुछ और चाह रहे थे।
हाँ, बिल्कुल।
तो इसमें हमारी क्लैरिटी हो सके तो हमें ये था कि हमें कुछ काउंसलिंग या प्रॉपर पता चले। तो luckily I got to know from Facebook कि ऐसा कोई टेस्ट है जो आप लोग कंडक्ट करते हैं।
ओके। ओके।
तो मैंने सोचा कि why not go for it, तो मैंने फ़ोन किया, तो आई गॉट टू नो कि ऐसे आप टेस्ट लेते हैं।
हाँ।
तो फिर आई चोज इट कि मुझे ठीक है दोनों का करवा लेती हूँ एक बार, एटलीस्ट श्योरिटी हो जाएगी कि मुझे क्या करना है।
और मुझे पता चला जो कि आई थिंक काफ़ी मैंने पहले आपने ये ऐड देखा था और उसके बाद आप टच में आए हमारी टीम के और काफ़ी दिन बाद आप आए, प्लान कर पाए, राइट?
हाँ जी।
हाँ।
क्योंकि अ, कई बार एज ए पेरेंट्स हम ये भी सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को ज़्यादा बेटर जानते हैं, तो उसमें हम क्यों नहीं उनको प्रॉपर गाइड कर पा रहे हैं या कहाँ पे वो गैप आ रहा है, शायद मुझे ये ज़रूरत ना पड़े, हो सकता है मैं खुद ही उनको काउंसिल कर पाऊँ या समझ पाऊँ कि उनको क्या चाहिए।
हाँ। हाँ। हम्म। ओके। हम्म, ओके, ओके। हम्म।
इस वजह से I was in I was reluctant कि मुझे आपके पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए।
हम्म।
I should opt for कि मेरी अपनी काउंसलिंग ही बेटर हो शायद।
ओके। अच्छा, और उसके बाद अभी जो फील हुआ है आपको इस सेशन के बाद, वाकई आपको लगता है कि वर्थफुल था ये, और आपका जो टाइम और जो आपने पैसे इन्वेस्ट किए इस सेशन के लिए, टेस्ट के लिए, वर्थफुल था वो?
हाँ, बिकॉज एज ए पेरेंट्स कई बार हमें हम अपने पर्सपेक्टिव से सोचते हैं अपने बच्चों के बारे में, हमें नहीं पता होता कि उनको जेनेटिकली उनके क्या चेंजेस हैं, क्या माइंड में उनके चल रहा है या कैसे है।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
तो I feel this session has really helped me कि टू अंडरस्टैंड देम बेटर और उनके पोटेंशियल्स का, उनकी वीकनेसेस, उनके स्ट्रेंथ मैं अच्छे से समझ पाई।
Great. Thank you so much ma'am. तो आप अपने जैसे और मदर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या रिकमेंड करना चाहेंगे इस टेस्ट और काउंसलिंग सेशन के लिए?
अ, मैं सारे पेरेंट्स को ये बोलना चाहूँगी कि हम लोग नो डाउट अपने बच्चों के लिए बेस्ट जज गाइड तो हैं ही, लेकिन अगर हमें क्लैरिटी मिल जाए कि हमें उनको गाइडेंस कहाँ देनी है तो we'll be better guiding them and helping them out to train them in that way जहाँ पे उनको जाना चाहिए और जहाँ उनका पोटेंशियल बेस्ट निकल के आएगा।
Thank you so much ma'am for this wonderful experience जो आपने शेयर किया। डेफिनेटली ये बहुत सारे पेरेंट्स को हेल्प करेगा, अ, उनको मोटिवेट करेगा डिसीजन लेने के लिए, क्योंकि पेरेंट्स कई बार डिसीजन नहीं ले पाते। जैसे आपने बोला कि आपको काफ़ी टाइम लगा ये डिसाइड करने में कि मुझे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, तो डेफिनेटली आपके जो वर्ड्स आपने कहे हैं अभी, ये बहुत लोगों को हेल्प करेंगे ये डिसीजन लेने में।
हाँ, of course. <laughs> Yeah, okay, thank you.
Thank you so much once again ma'am.